नमस्कार, कक्षानो, exercise 2.5 का question number 6 हम कर रहे हैं जहां हमें इस प्रसारित रूप में लिखना है यह है 2A-3B का whole cube, हमें पता है हमारे पास एक सरफ समी का है A-B whole cube, अभी हमने पिछले भाग में A-B whole cube किया था, अब हम कर रहे हैं A-B whole cube जो की बराबर होता है A cube minus B cube minus 3AB into A-B उस फार्मुले और इस फार्मुले में सिर्फ फरकिया है, जहां भी प्लस आ रहा था, वहां सब जगा माइनस हो गया है तो यह भी एक सरफ समी का है, इसे भी आपने याद रखना है, कोशिश करें, इसे अपनी copy में अलग लिख लें मैं भी कोशिश करूँगा आपको बाद में एक अलग से list बनवाने की ठीक है बच्चों? तो यह सरफ समी का है, इसे भी आपने याद रखना है मैं एक बार आप सब बच्चों के लिए से रिपीट कर रहा हूँ a minus b whole cube बराबर होता है a cube minus b cube minus 3ab into a minus b आईए अब हम अपना स्वाल देखते हैं वो था 2a minus 3b का whole cube यहां से clearly इन दोनों को मिलाओ देखो a किसके बराबर है? 2a के बराबर b किसके बराबर है? 3b के बराबर तो आईए यह 2a और 3b जो है इस पूरी सर्वसमिका में डाले a की जगा 2a तो a का cube यानी 2a का cube minus b का cube यानी 3b का cube minus 3 into a a कितना था? 2a into b b कितना था? 3b इसके बाद बड़ी प्रैकेट a, a कितना है? 2a minus b कितना है? 3b यह लग है यह तो सिर्फ आपको बताने के लिए था समझाने के लिए था ठीक है बचो? अब हम इसे हल करते है देखो 2 का cube 2 दूनी 4 दूनी 8 a का cube होता है a cube आगे है minus minus 3 का cube होता है 3-9-2, b का cube होगा b cube आगे देखिए मैंने पहले भी समझाये था इन तीनों को अलग हल कर लिए 3 दूनी 6, 6 तीए 18 a into b, a b 7 में minus का निशान यह वाली bracket bracket में है 2a minus 3b अब क्या होगा बच्चो? हमने पहले भी समझा एक bracket के बाहर एक पद है यह इससे भी गुना होगा और फिर इससे भी गुना होगा है न बच्चो? पहले भी सीखें ऐसी बहुत से चीज़े हमने तो 8a cube ऐसे ही आ जाएगा minus 27b cube ऐसे ही आ जाएगा उसके बाद यहां क्या होगा देखिए 18 जब 2 से गुना होगा तो 18 दुनी 36 a into a a square साथ में b minus into plus minus उसके बाद देखो minus into minus plus 18 into 3 54 a into यहां a नहीं है तो a b into b होगया b square ठीक है बच्चो अब देखो यह है a cube यह है b cube यह है a square b यह है a b square इन में से कोई भी रकम एक जैसी नहीं है इसलिए यही इसका प्रसार है तो यहां पर हमारा question जो है वो खतम होता है यह वीडियो पसंद आया हो तो इसको like जरूर करना बच्चो और इस प्रश्ण के बाकी भाग देखने के लिए मेरे बाकी वीडियो आप देखेगा धन्यवाद झाल